Hello friends, welcome back to my another video. आज का जो टॉपिक है बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है। ये जो टॉपिक है वो waterproofing से रिलेटेड है। इस इस टॉपिक का नाम जो है वो ए, उसका नाम है APP WATERPROOFING. इसका नाम APP WATERPROOFING इसलिए है क्योंकि इसमें जो मेम्ब्रेन हम यूज़ करते हैं, जो आप सामने मेम्ब्रेन देख रहे हैं, इसको बोलते हैं APP Membrane. इसका फुल फॉर्म होता है Atactic Polypropylene Membrane. ये जो हम टेरेस पे बहुत सारे waterproofing करते हैं उनमें से एक waterproofing ये है APP WATERPROOFING. जैसे कि मैक्सिमम आपने देखा होगा हम टेरेस पे ब्रिक बेड कोबा करते हैं, तो ब्रिक बेड कोबा ना करके ये इस ये मॉडर्न टेक्नोलॉजी हम यूज़ करते हैं इसमें। ये ब्रिक बेड कोबा से बहुत अच्छी होती है। जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हैं, ये हमारी एक स्लैब है जो टेरेस है और ये गवर्नमेंट कॉलेज है। इसमें हमें यहाँ waterproofing करनी है। तो ये हमारा सरफेस है, इस सरफेस पे, ये टेरेस पे हमें waterproofing करनी है। तो इस सरफेस को हमें आप मैं स्टेप वाइज बताऊंगा कि कैसे कैसे क्या स्टेप रहते हैं waterproofing करने से पहले। जैसे कि आप सरफेस देख रहे हैं, ये सरफेस अभी बहुत ही गंदी है और इसमें बहुत सारे कहीं भी क्रैक्स हो सकते हैं, कहीं पर होल्स देख रहे हैं आप, ये होल्स को हमें और क्रैक्स को फिल करना होता है। और सबसे पहले हमें क्लीनिंग करने से पहले ये जो आप बॉन्ड्स, ये हमारी पैरापेट वॉल और स्लैब के बीच में जो आप कॉर्नर में देख रहे हैं, ये हम इसको बोलते हैं फ्लैट। ये इसका जो रेशियो होता है मोर्टार का, इसमें वन टू थ्री का रेशियो होता है और इसकी जो साइज़ होता है seventy five M M by seventy five M M इसका साइज़ होता है। सेवेंटी फाइव एम एम विड्थ होती है, हाइट इसको सेवेंटी फाइव एम एम लेते हैं। इसमें क्या होता है, हम कॉर्नर्स से हमारा हाँ वाटर लीक ना हो इसलिए हम इसमें फ्लैट बना देते हैं अच्छे से। और ये हम ये देखिए, जैसे आप सामने देख रहे हैं, फ्लैट बनाने के बाद हम पूरी सरफेस को क्लीन करना होता है टेरेस को। हमें इसको अच्छे से क्लीन करना होता है। जो भी अगर लूज़ कंक्रीट होती है या लूज़ मोल्टार होता है, हमें उसको सबको निकालना होता है। वायर ब्रश यूज़ करना पड़ता है। ये अभी हम देख रहे हैं आप सामने, ये इसको अच्छे से पहले क्लीन कर देंगे झाड़ू लगा के, फिर उसके बाद हमें वायर ब्रश यूज़ करेंगे। और उसके बाद अगर हमें कहीं क्रैक्स दिखते हैं, हेयर लाइन क्रैक्स होते हैं या कुछ भी ज़्यादा बड़े क्रैक्स होते हैं, तो हम उस क्रैक्स को अच्छे से बना प्रिपेयर कर लेते हैं। उसके बाद हमें बिल्कुल ऐसी सरफेस चाहिए होती है जैसे कि आप सामने देख रहे हैं, बिल्कुल क्लीन सरफेस चाहिए होती है। इसमें बिल्कुल ज़रा से भी कहीं लूज़ मटेरियल ना हो, लूज़ मोल्टार ना हो, कंक्रीट ना हो। ये जो फ्लैट्स, अगर ये जो आप साइड पे देख रहे हैं हमारे फ्लैट बने हैं, इसको फ्लैट बोलते हैं, F I double L E T flat. और इसमें भी कहीं लूज़ मटेरियल होता है, उसको निकाल के देते हैं। बिल्कुल हमें waterproofing करने से पहले जो हम एक्टिविटीज़ जो हमारी हैं वो करने से पहले हमें ऐसी सरफेस चाहिए होता है। उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि ऐसी सरफेस के बाद फिर हम क्या करते हैं। हम करते हैं प्राइमर। ये जो आप सामने देख रहे हैं, हम इसको बोलते हैं bitumen प्राइमर। ये प्राइमर क्लीनिंग के बाद करा जाता है। इस इसका पर्पस ये होता है कि जो हमारे स्लैब में हेयर लाइन क्रैक्स होते हैं, ये bitumen प्राइमर से फिल हो जाते हैं और फ्यूचर में जो भी सीपेज ईपेज नहीं होता है।
तो हम इसके लगाने का जो आप देख रहे हैं इसमें ऐसे हम ब्रश से भी लगा सकते हैं और ये बंदा ऐसे लगा रहा है। और ये जो आप सामने देख रहे हैं हम bitumen प्राइमर यूज़ कर रहे हैं, वो ये इस ब्रांड का यूज़ कर रहे हैं सेलिकॉट का। और इसका जो हम कंजप्शन है, ये हमारा जो रेशियो यूज़ करते हैं, ये इसको हम बोलते हैं वाटर बेस्ड प्राइमर है ये। और इसमें हम फिफ्टी फिफ्टी परसेंट वाटर और फिफ्टी परसेंट प्राइमर को मिक्स करके हम पूरी स्लैब पे अप्लाई करते हैं। और उसको अप्लाई करने के बाद अच्छे से कोने कोने में और हम फ्लैट पे भी लगाते हैं और पूरी सरफेस पे लगाते हैं और एक इसमें एक कोट लगाते हैं। और उसके बाद जब एक कोट लगा देते हैं तो सरफेस को हम छः से आठ घंटे के बाद हम काम कर सकते हैं। लेकिन हम क्या होता है कि ट्वेंटी फोर आवर तक हम इसको छोड़ देते हैं, सूखने देते हैं प्राइमर को। और जो हमारे हेयर लाइन क्रैक्स होते हैं अच्छे से फिल हो जाते हैं। प्राइमर लगाने के बाद हमारी ऐसी सरफेस हमें मिलती है। फिर इसके बाद अगर हमारा प्राइमर सूख गया होता है तो हम इस पर काम कर सकते हैं। और ये हमें बिल्कुल अच्छे से प्राइमर का कोटिंग करनी होती है जिससे कि हमारे कोई भी क्रैक्स हो वो फिल हो जाएं। उसके बाद हम क्या करते हैं, हम मेम्ब्रेन का अलाइनमेंट करते हैं। जो हमने बताया कि APP Membrane, जैसे कि आप सामने देख रहे हैं, ये डॉक्टर फिक्सिट का Torchshield APP Membrane बोलते हैं इसको। ये डॉक्टर फिक्सिट की है, जिसकी विड्थ जो होती है वो एक मीटर है और इसकी लेंथ है टेन मीटर आती है लेंथ, और इसकी फिफ्टीन मीटर। जो सामने आप देख रहे हैं ये फिफ्टीन मीटर लेंथ का है। तो हम इसमें टॉर्च शील्ड करने से पहले, इसको सरफेस पे चिपकाने से पहले इसमें हम उसको अलाइनमेंट कर लेते हैं। ये बंदा भी अलाइनमेंट कर रहा है। जैसे कि आप देख रहे हैं कि अब इसको हमने फायर हीट से इसको अभी चिपकाया नहीं है, इसमें खाली अलाइनमेंट कर रहे हैं जैसे जैसे हमें सेट करना होता है। और इसका जो आप एक मेम्ब्रेन के दूसरी मेम्ब्रेन पे हम इसका सौ एम एम का ओवरलैप देते हैं। ये जो आप जॉइंट देख रहे हैं एक मेम्ब्रेन से दूसरी मेम्ब्रेन के बीच में, ऐसे करके हम ओवरलैप करना होता है हंड्रेड एम एम का। और ये हम पूरा रोल को ओपन करके हम इसमें अलाइनमेंट कर लेते हैं बिल्कुल लाइन से, जिससे कि हमारा अलाइनमेंट ख़राब ना हो टॉर्च शील्ड करने से पहले। जैसे कि आप देख रहे हैं कि ये पंद्रह मीटर का हमारा रोल था, इस बंदे ने कट कर दिया है। कट करने का पर्पस ये है कि जब हम इसको ओपन करते हुए इसको चिपकाते हुए आएंगे, हीट करते हुए, तो ये इसका अलाइनमेंट ख़राब ना हो। ज़्यादा लंबा रोल होगा तो अलाइनमेंट ख़राब हो जाएगा, इसलिए इसने क्या करा है, इसने बंदे ने थोड़ा सा कट कर दिया है। फिर से हमारा कट करके वहीं पर से जॉइंट कर रहा है, जिससे कि हमारा अलाइनमेंट जो है प्रॉपर लाइन में रहेगा। ये जो हमारी आप देख रहे हैं ये बिल्कुल प्रॉपर लाइन में होना चाहिए, लाइन बिगड़नी नहीं चाहिए, इसलिए इसने ऐसा करा। इसको ऐसे जैसे आप सामने देख रहे हैं ऐसे फिक्स कर लेते हैं।
बिल्कुल प्रॉपर अलाइनमेंट में रखते हैं। और ये जो हमारा एक एंड पे जो देख रहे हैं आप, एंड पे जो लैप करते हैं वो हमारा 150 फिफ्टी mm का लैप होता है। और जो साइड में एक मेम्ब्रेन से दूसरी मेम्ब्रेन पे ये जो लॉन्गिट्यूडनल जो आप देख रहे हैं ये लैप करते हैं, ये हमारा 100 mm का होता है। और वो जो आप लेटरल में देख रहे हैं वो 150 mm का ओवरलैप होता है। अलाइनमेंट करने के बाद आप हम ऐसे करके पूरा हम अलाइनमेंट करने के बाद पूरा फोल्ड कर लेते हैं फिर से रोल को। उसके बाद हम धीरे धीरे इस तरह से रोल को फिर से ओपन करके उसी लाइन में हम ओपन करके और इसको ऐसे हीट करते हुए हम चिपकाते रहते हैं। जी, इस मेम्ब्रेन को हम जब हीट करते हैं तो ये एक रबर टाइप की टू एम एम थिकनेस इसकी होती है मेम्ब्रेन की। और ये इसको हम रबर की तरह होती है, जब हम इसको थोड़ा हीट करते हैं थोड़ा मेल्ट होती है तो ये रबर की टाइप की होती है और इसमें सरफेस पे हमारी अच्छे से चिपक जाती है। जैसा कि आप सामने देख रहे हैं ये बंदा पूरा अच्छे से हीट करता है। तो हमारा कंजप्शन होता है गैस का, वो होता है 12 टू 15 स्क्वायर मीटर पर केजी, मतलब कि एक केजी गैस में हम इसका 12 से 15 स्क्वायर मीटर एरिया में काम करते हैं। और जब हम सब रोल को स्टिक कर लेते हैं फिर उसके हमारे जो लॉन्गिट्यूडनल लैप होते हैं उसको हम अच्छे से हीट करके ऐसे मेल्ट करके जॉइंट को कवर कर लेते हैं, जैसे कि आप सामने देख रहे हैं। और इसको अच्छे से कवर कर लेंगे। और ये जो इसकी डायरेक्शन होती है, आप मैं, मैं आपको बता दूँ APP Membrane जो वैसे मैंने बताया आपको, इसकी जो डायरेक्शन होती है, ये जो हमारा टेरेस का जो भी ड्रेनेज रहेगा, जैसे कि वाटर अगर जब भी बारिश होगी, जिस डायरेक्शन में बारिश का पानी बहेगा उसी डायरेक्शन में, उसी के पैरेलल में हम इसको बिछा बिछाते हैं। टेरेस का ड्रेन का स्लोप जो होगा उसके हम उस परपेंडिकुलर नहीं कर सकते हैं, इसका हम रिस्क नहीं ले सकते हैं। इसलिए इसके बाद मैं आपको, अब ये हमारा टेरेस स्लैब सरफेस पे हो गया है, इसके बाद हम पैरापेट वॉल पे भी करते हैं, जिसमें हम ऑयल बेस्ड प्राइमर यूज़ करते हैं। और उसके पूरा काम होने के बाद ये देखिए हमारा ऐसी सरफेस को ऐसे दिखती है। इसके बाद हम इस पर स्क्रीट कंक्रीट करते हैं और उसको अच्छे से फिनिश कर देते हैं। और ये हमारा इसकी जो गारंटी होती है टेन ईयर्स की गारंटी होती है। उसके बाद भी बहुत ही कम चांस हैं कि हमारा लीकेज होता है। और अच्छे से ये जो हमारा ब्रिक बेड कोबा है उससे बहुत ही अच्छी waterproofing मानी जाती है ये ट्रीटमेंट। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें और कोई भी डाउट हो तो कमेंट करें।